ये जंगल की कहानी है। एक चतुर लोमड़ी थी। आप जानते हैं जैसा कि लोमड़ी खरगोश का, रैबिट का शिकार करने में माहिर है। उसने रैबिट को कहा, मैं तुम्हारी नानी हूँ। रैबिट ने सर ऊँचा उठा के कहा, मेरी तो माँ ने कभी ऐसा नहीं कहा कि तुम मेरी माँ की बहन हो। तुम ये क्या कहानी कह रही हो? रैबिट आश्चर्यचकित था। तुम लोग तो हमेशा खाती हो यार। नहीं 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 नहीं, तुम मान लो मैं तुम्हारी माँ की बहन हूँ, तुम्हारी माँ की माँ हूँ मैं, मैं तुम्हारी नानी लगती हूँ। तुम मेरे पास आओ और प्रेम से रहो। और ये कहते हुए लोमड़ी यानी फॉक्स आगे बढ़ती रही। इसने कहा, भाई तुम तो मेरी नानी नहीं लगती हो, मेरी नानी ने तो कभी नहीं कहा कि मेरी कोई बहन है। तुम ये झूठी कहानी गढ़ रही हो लोमड़ी, तुम मेरी माँ की चाची नहीं लगती हो, तुम मेरी नानी नहीं हो। लोमड़ी ने कहा, नहीं नहीं बेटे, विश्वास करो, मैं तुम्हारी माँ की चाची हूँ, मौसी हूँ, मौसी, और मैं तुम्हारी नानी लगती हूँ इस तरह से। उसने कहा, नहीं भाई, तुम नानी नहीं लगती, तुम तो मार के खाती हो। इस पर लोमड़ी ने अटैक कर दिया, आक्रमण कर दिया रैबिट को मारने के लिए और पकड़ने के लिए। देखिए कितनी जोर से छलांगे लगा लगा करके लोमड़ी पीछा कर रही है रैबिट की। रैबिट ने कहा, मैं भी तुमसे कम नहीं, मैं देखो मुझे, मैं कितनी तेज़ी से दौड़ता हूँ। और दोनों में दौड़ लग गई। जहाँ लोमड़ी उसे मारना चाहती थी, वहीं पर रैबिट अपनी जान बचाने के लिए जोर से भागा और रैबिट चिल्लाने लगा, मम्मी मम्मी, पापा पापा, मुझे बचाओ। तब तक नदी आ गई। अब लोमड़ी ने कहा, अब कहाँ जाओगी, अब तो तुम फंस जाओगी और मैं तुम्हें मार के खा लूँगी। रैबिट ने कहा, तुम घबराओ मत मौसी नानी, तुम नानी जरूर लगती हो, लेकिन तुम्हें मार नहीं पाओगी। मैं भी दौड़ने में कम माहिर नहीं। कहती है कि इतनी तेरी मजाल। और रैबिट ने ऊंची छलांग लगाई, जैसा कि आप देखते हैं, और लोमड़ी से बचने के लिए उसने ऊंची छलांग लगा करके पानी के नाले को पार कर दिया। लोमड़ी कही, अरे तुमने नाले को पार कर दिया? हाँ।